आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ दो ऐसे चैंसों मशीन लेकर रहा हूँ जिसको आप अपने घर के कामों में यूज कर सकते हैं एक्षिली लास्ट वीडियो में बहुत सारे लोगों की रिक्वाइर्मेंट आई थी कि उनको एक ऐसा पोर्टेबल चैंसा चाहिए जो उनके बजेट में भी हो और जिससे की वह अपने घर के सारे काम इजली कर सकें तो यहां पर हमारे पास ब्लुटेक कंपनी के दो चैंसा म मशीन के बारे में आपको डिटेल्ड इंफॉर्मेशन देते हैं यहां पर ब्रैंड का नामे ब्लुटेक इसका मॉडल नंबर है बीएसबी वन सिक्स एस यानि कि यह वाला जो है यह पैट्रोल चैंस हो है अन्बॉक्स करने से पहले मैं आपको इसकी टैक्निकल स्पेसिपि स्पीड मिलती है हमें इसमें 4000 राउन पर मिनट की स्पीड मिलती है जो कि बहुत अच्छी से लगडी कटिंग करती है अभी मैं आपको यह चैंसा अन्बॉक्स करता हूं कि इसमें हमें क्या मिलने वाला है तो अभी हमें इसको अन्बॉक्स करते हैं और इसका फर्स्ट लुक देखते हैं यहां पर हमें सबसे पहले इसका यूजर मैनुवल मिलता है दैन उसके बाद हमें इसका फर्स्ट लुक भी हमें बहुत ज्यादा प्रीमियम मिल रहे है यह हमें एक सेफटी गार्ड मिलता है इसके साथ जो गाइड बार आता है 16 इंच का गाइड बार आता है और आप इसमें 10 इंची का 12 इंची का 14 इंच का गाइड बार लगा सकते हैं और यह इसका हमारा एक attachment है और यह इसकी chain है हमारी और हमें एक इसकी range मिलती है और इसमें screwdriver भी रहता है अभी हम इसकी detailed information आगे share करेंगे और यह जो chain size इसे आप देख रहे हैं काफी जादा handy है और इसकी सारी technical specifications हमें यहाँ पर mention हो जाती है जैसे कि इसका model number मैंने आपको बताया था कितनी electricity लेता है और इसका कितना motor है और जो इसकी speed बगारा है वो सब इस पर mention है और copper का motor है यहाँ पर इसका exhaust मिलता है और इसकी जो body होती है आप body देख रहे हो यह heavy duty plastic में body है और flexible plastic है जो अगर गिड़ जाएगा तो तूटेगा भी नहीं और आगे की जो इसके हमें housing मिलती है gearbox वाली वो पूरी metal में मिलती है इसके carbon change करने के नहीं यहाँ पर हमें options मिलता है और यह जो है यह इसका on-off switch है यहाँ पर एक noob होता है यह heavy काम की नहीं machine है जब आप यह noob दबाओगे तभी इसका trigger चलेगा so machine आपकी चलेगी और अभी हम यहाँ पर बात कर रहे थे carbon के बारे में चेंज करने और अगर आप कभी कबार चला रहे हो तो आप इसको दो महीने में चार महीने में चेंज कर सकते हो और यहाँ पर हमें इसका handle मिलता है पकरने के नहीं portable handle होता है जिसके हम अपने गाइड बार लगा कर चैन सा चलाते है अभी मैं आपको इसकी टेस्टिंग भी द जल्दी खराब बिनी होगी तो अभी मैं आपको इसमें चैन लगा कर दिखाता हूं कि किस तरह से यह एक्जेक्ली काम करता है इसके नहीं हम रेंच लेते हैं और यहाँ पर हम यह दो नेट बोल्ट मिलते हैं इसको हम खोलते है जो इस तरह से खुल जाएगा और उसके करते हैं यहां चैन पर आपको डिख रहा होगा यहां पे अधार लगी जो हंके हमारी direction वाली direction से लगाना है और तो आभी मैं आपको यहां ट्राइछा यहां को लगा कर दिखाता हूं किस तरह से लगता है हमें सबसे पहले यहां पर 2 screw मिलते है यह screw को हमें खोल कर यह attachment लगाने उसमें पिर हम अपना safety guard लगा दिंगे safety guard लगाने का purpose होता है कि जब आप लकडी की cutting करो तो जो लकडी की छीलन भागरा होती है वह आपके आखों में नहीं आए यह हमारा safety guard लग गया उसके बाद हम अपना guide bar लगा कर चैन लगाएंगे मैं आपको फिर बता रहा हूं यह में एक demo video बना रहा हूं यहाँ पे आपको चैन लगाने के बाद या चैन लगाने से पहले oil ज़रूर दालना है बिना oil के आप यह चलाओगे तो आपकी चैन बहुत खराब हो जाएगी चैन लगाने का process भी बहुत ज़्यादा simple है सबसे पहले हमें देखना है कि हमारी चैन किस direction में चलेगी तो दीखिए यहाँ पर हमने सबसे पहले guide bar में चैन लगा ली और इसको just हमें simple इस तरह से लगाना है और यह हमारा चैन सा इसमें फिट हो गया उसक करते time पर हमें एक चीज का दिहान रखना होता है कि ना तो ज्यादा tight रहे ना ज्यादा दूज रहे इसलिए हमें इसे equal tight करना पड़ता है जैसे कि मैं वीडियो में कर रहा हूं यह बहुत ही ज़्यादा easy process है इसे आप अपने घर पर काफी ज्यादा आसानी से कर सकते हो तो अभी हमारी चैन लग गई तो यहाँ पर आप देख रहे हो यह चैन है बहुत ज्यादा लूज अभी ना तो हमारी चैन को ज्यादा लूज होना चाहिए ना ज्यादा tight तो अभी हमें क्या करना है यहाँ एक screw मिलता है यह screw का क्या काम रहता है यह screw को जैसे जैसे हम tight करे पमेटिकली वह हमारी चैन को टाइट करते रहें का तो अभी मैं आपको इस चैन को टाइट करके दिखाता हूं Pause अब हमारा केज में अगर बहुत ज़्यादा टाइट होगी तो यह चलेगा नहीं और बहुत ज़्यादा लूज होगी तो यह चैन आपका बहुत निकल जाएगा तो आपका यह चैन स्लिप होने का डर रहता है के मैं आपका बता रहा हूं किस तरह से यह आपने जर्सक् ने अपनी स्थिक यotine लगाई चैन लगाने के बाद आपको 40 दबाना और कड़िए और अपको यह नहीं सभी चैन सा चलाते समय अप को एक चीज़ का दिहां रखनान है कि आप जब भी चैन सा चलाएं तो उसको इस दाइरेक्शन में चलाएं ना की इस डाइरेक्शन में एक लिए बहुत सारे लोग क्या गरते हो ऐसे करके चलाती तब होता क्या है जटका लगता है तो जच इस तरह से आती है जिससे कि आपको चोट लग सकती है मैंने अब आपको यह एलेक्ट्रिक चैंसा चला कर दिखाया क कि एक ऐसे काम करता है और अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं और अपने घर के नहीं आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप बेफिकर हो कि इसको खरीज सकते हैं बहुत कम बजएट में बहुत अच्छी मशीन है यह तो अभी आपने बिलुटेक कंपनी का 16 इंची का च यूज कर सकते हैं अभी हम इसको अन्बॉक्स करते हैं अब हम देखते हैं कि हमें अंदर क्या-क्या मिलने वाला है यहां पर हमें सबसे पहले एक गाइड बार मिलता है और यह गाइड बार का कवर आता है यह गाइड बार है 11.5 इंच मैंने जैसे कि आपको बताया था कि घ बोटलं जिससे आपना ऐल वगारण तोर कर सकते हैं न यह हमारे टेल कीट आती है इसके इन दर भी देखते हैं इसके अंदर क्या क्या होता है इसके हैं अंदर हमें कुछ range मेलती है कुछ allen की मिलती है और ये हमारे dental teeth आते ह Är देंटल थीफ होते हैं and then उसके बाद हमें यहां इसकी चैन मिलती है यह चैन भी मैं आपको कोल कर दिखाऊंगा लगाती समय 11.6 इंच की यह चैन है और यह alternate में भी हमारे पास आपको मिल जाएगी and then उसके बाद यह हमारा चैन सा यह कुछ इस तरह से इसका first look है इसको मैं भी बाहर निकालता हूँ आप यहां दिखें कि बहुत जाद handy है मैंने इसको अपने एक हाथ से पकड़ रखा है तो अभी मैं इसके बारे में आपको detailed में बताता हूँ कि इसका क्या mechanism है तो अभी हमिस स्टार्ट करते हैं यहां से वो मैं आभी आपको आगे बताऊंगा ब्रेक कैसे काम करता है जब हम अपना गाइड बार लगाने के बाद चैन लगाते हैं तो जब तक हम इसको उपर नहीं करेंगे इस तरह से तब तक हमारी चैन नहीं चलेगा यह ब्रेक हो गया दैन उसके बाद यह हमारा on off switch होता है और यह जो है यह हमारा इसका trigger है यहाँ पर इसको पर एक interlock होता है जब तक हम यह interlock नहीं दबाएंगे तब तक हमारा trigger नहीं चलेगा इसका मतलब क्यों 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 क्या होता है कि कभी-कभी machine is tired है हम कुछ और काम कर रहे हैं बेद्यानी में हमने इसको चलाया तो वह हमें नुकसान भी दे सकता है दैन उसके बाद यहाँ पर भी machine की technical specifications के बारे में बात करते हैं इसके अंदर जो हमें engine मिलता है इसके अंदर हमें engine मिलता है 25.4cc यानि की 25.4cc का engine है और 230 ml इसकी tank capacity है और यह एक बाद tank pull करने पर एक से देल खंटा regular चलेगा और जो इसके अंदर lubrication oil देलता है वह 170 ml की capacity है दैन उसके बाद यहाँ पर हमें इसका यह filter मिलता है जिसको मैं भी आपको खोल कर दिखाता हूँ अगर आप चैंसा regular use करते हैं तो आपको एक से दो महीने बाद इसका फिल्टर होता है इसका फिल्टर चेंज करना पड़ेगा जिससे कि आपका चैंसा बहुत ज़्यादा efficiency के साथ काम करेगा यह कुछ इस तरह से इसका फिल्टर वगरा रहता है यह इंजन वाला चैंसा है इसलिए यहाँ पर यहाँ प्लग है उसके बाद में इसको आपको आपको दिख रहा होगा यह होता है प्राइमर बल्ब इसको अभी हम आगे दिखाएंगे कैसे चाम करता है यह जो हमारा यह बताएंगे कि यह किस तरह से चलेगा यह हमें इसकी किक मिलती है और अगर आप किक को भी देखोगे ना तो इसके अंदर का जो हाउजिंग है यह पूरा अंदर से इसका हाउजिंग मैटल में है यानि कि यह उपर से प्लास्टिक का बाड़ी है फ्लेक्सिबल वह भी औ अब हम इसकी आगे टेस्टिंग दिखाएंगे कि किस तरह से ये काम करता है तो टेस्टिंग दिखाने के निए मैं इस सबसे पहले अपना घाइड बार लेता हूँ और जो में चैन मिलती है वह चैन को बाहर निकालता हूँ तो यह हमारी रही चैन जैसे कि मैंने आपको दि यानि कि अगर आप एक बार यह खरीदते हो तो आपको कोई अडिशनल टूल खरीदने की जरूरत नहीं है इसको चलाने के नहीं लूज करने तो इसको लूज करोगे टाइट करने तो टाइट करोगे और जो मैं आपको ब्रेक बता रहा था हूँ ब्रेक का मेकैनिजम कुछ इस तरह से होता है और यह जो रहा यह हमारा क्लच और पिस्टन वगारा है इसके अंदर सारा तो अभी हम अपना गाइड बार लग कुछ नहीं खरीदना पड़े तो यह हमारा डेंटल तीत लग गए डेंटल तीत का काम क्या होता है यह जो गाइड बार होता है जब आप लकडी कड करते हो तो यह यहां से इसको सपोर्ट देता है तो मैं चैन लगाकर आपको दिखाता हूं किस तरह से काम करेगा चैन लग लगाने के बाद गाइड बार लगाते हैं और गाइड बार लगाने के बाद हमें अपनी चैन को गाइड बार पर चड़ानी होती है तो अभी हमारी चैन गाइड बार के साथ लग गए उसके बाद यह वाला जो फ्रेंड इसका हैंडल होता है और सेफ्टी गार्ड एक तरह एक ही बार करना होता है हमें जब यहां पर हमने इस हैंडल को लगाया हैंडल को लगाने के बाद यह चैन हमारी लूज हो रही है इसको हमें इस स्कुरू से बहुत सिंपल तरीके से बस टाइड करना है तो अभी हमने यह चैन लगा दिए अब चैन लगाने के बाद फाइनल मैं आपको बताऊंगा कि इसको किस तरह से चलाते हैं हैं यहां पर दिखेई आपको इस दो सम्छत मिल रहे पाहला के जो मिल रहे हैं यहां ऩामें लिभरिकेशन ऑल करे नहीं तो यहां पर यह लिब्रिकेशन ओयल आता है H.I. कंपनी का यह जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं बहुत ही अच्छा लिब्रिकेशन ओयल होता है आप इसको अगर खरीदने चाहते हो बल्क कॉंटिटी में तो आप हमसे भी खरीच सकते हो नहीं तो यह इसली आप मार होता है उपर वाला नूप हमारा यह वाला नूप होता है पैट्रोल के लिए इसमें दालते हैं पैट्रोल इसमें हम खाली पैट्रोल नहीं दालते हैं इसमें हम पैट्रोल के साथ की टूटी ओयल आता है मैक्स कंपनी का जो कि भारत पैट्रोलियम का प्रोड़क्त है आप तो टूटी ओयल डाल सकते हैं, जो टूटी ओयल होता है यह आपका एक लिटर पैट्रोल में 40 ml के सम्टिंग पढ़ेगा, अगर आप इसको बिना टूटी ओयल के यूज करोगे तो यह आपकी ब्रैंड का टूटी ओयल यूज करोगे तो आपकी मशीन वह सालो साल चलेगी, त पहले उसके बाद फिर हम इसमें टूटी ओयल डालेंगे, आप बोतल पे भी हमें प्रॉपर मेंशन होता है, कि हमें कितना पैट्रोल डालना है यहाँ पर मैं लगभ यह सेवनेटी etwa, मिल के समझिंग पैट्रोल लिए उसके बाद इसमें मैश्माइक प्योटी पैट्रोल ऑ होगा आइए भी अभी हम इसको ब्रेक करते हैं और आइल दालने से पहले हम इसको थोड़ा सा शेक कर लिए और तूटी आइल दालने के बाद जो हमारी बोटल है 5-6 सेकिन हम इसको काफी अच्छे से शेक कर लेते हैं और फाइनली अब हम इसमें डालते हैं पैट्रोल और पैट्रोल दालकर आपको इसकी टेस्टिंग दिखाएंगे कि इस तरह से चलेगा तो यहाँ पर मैं यह पैट्रोल दालता हूं यहाँ पर मैंने तोड़ा सा पैट्रोल दाला है अभी जस्त आपको टेस्टिंग दिखाने के नहीं किस तरह से काम करता है प्रॉल दालने के बाद आपको चैंसा को अच्छे से साफ कर लेना है ताकि हमारा पैट्रोल कहीं रहनी जाए अभी जो बात कर ते प्राइमर इस वाले मॉडल के चैंसों में जो प्राइमर बल्बे और जुस्ट इस तरह से बस हमने दो से तीन बार दबाना है अब हमारा पैट्रॉल इसमें आ गया अभी मैं आपको इसको स्टार्ड करके दिखाता हूं यह किस तरह से स्टार्ड होगा स्टार्ड करना बहुत सिंपली है यहां पे सबसे पहले हम इसको on करते है यह अगर आपका चैंस नहीं से नहीं चला है तो आप एक बाद इस चौक को इस तरह से उपर कड़ दीजे और उपर करने के बाद उसके बाद यहां पर आपको इसकी किक मिलती है आप जस्ट इस किक को कीचिए और आपका चैंप से स्टार हो जाएगा अब अब मैं आपको दिखाँगो यह किस तरह जे चलता है हमारा बेक है अब देख को दबा लेंगे तो अब यह वीडियो देखती समय आप सोच रहे होंगे कि मैं इसको कैसे खरीज सकता हूं या मैं इसके बारे में कैसे इंक को अधिल लिए सकता हूं आपको यहाँ पर हमारा नंबर मिल रहा है स्क्रीन पर आप हमारे इस नंबर पर कॉल किजे हमारे एक्जिकीटिव से बात किजे बहुत इजी है इसे खरीचने का प्रोसेस आपको जस्ट और करना है अपना एड्रस देना है और तेने के 4-5 दिन के अंदर पूरे हिंदुस्तान में नैपाल में भुटान में जहां से भी आपकी वीडियो देख रहे हैं आपके घर पे पहुचेएगा और शोरीटी कैसे जैसे आप और करोगे और करने के 12-16 गंटे के अंदर आपको इसकी कोरियर की स्लीप यार ट्रा में वीडियो के साथ तो थैंक यू सो मच